स्वागत आपका एक बार फिर से। stock market में हर एक गिरावट या कंसोलिडेशन एक अपॉर्चुनिटी लेके आता है और अभी जब मार्केट इतनी गिर गई है तो हम फोकस कर रहे हैं ऐसे ही कुछ क्वालिटी शेयर्स पे जो हमें एक अच्छे रिटर्न्स दे सकें। और ऐसी ही गिरावट में अगर हमें कोई एक ऐसा स्टॉक मिल जाए जो हमें एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दे रहा हो तो हमें उसे चूकना नहीं चाहिए। SBI CARDS काफ़ी फेमस स्टॉक, आप लोगों ने नाम जरूर सुना होगा। ऐसी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी अभी हमें इसमें मिल रही है। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिए। एक्चुअली उसमें आपको अच्छे अच्छे नॉलेज वाले शेयर्स और अपॉर्चुनिटीज़ मिलती रहेंगी। जैसा कि आपने प्रीवियस वीडियोस जो मैंने डाले थे उसमें देखा होगा, नाइल हो गया आपका जो साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास का था, वो पाँच सौ रुपये प्लस जी एम डी सी आपका, वो आपका साठ रुपये के आसपास रिकमेंड किया था, सेवेंटी फाइव हो गया, ए यू बैंक, ऐसे बहुत सारे आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं जिसमें फ़ायदा हुआ है। तो सब्सक्राइब करने से आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे और आपको फ़ायदा मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले थोड़ी नज़र डाल देते हैं फंडामेंटल्स पे। SBI CARD में market cap आप देख सकते हो एटी एट थाउजेंड के आसपास की है। कंपनी डिविडेंड पे ही है with the face value of ten. आप देख सकते हो अर्निंग पर शेयर जो है आपका टेन पॉइंट फोर सिक्स का है, पी रेशियो एटी नाइन पॉइंट टू सिक्स का और प्राइस टू बुक जो है थर्टीन पॉइंट नाइन थ्री का। आप सभी जानते हो SBI CARD की बात की जाए तो SBI CARD की बात की जाए तो आप देख सकते हो कि जो अगर पर्टिकुलरली हम credit card credit card listed company की बात की जाए तो उसमें आपको एक SBI CARD ही दिखाई देता है। तो देखिए, हमें इसको सेगमेंट को लेकर तो चिंता करने की बात नहीं है, क्योंकि अगर किसी तरह की स्टॉक की मोनोपोली है तो उसको फ़ायदा मिलता ही है और ग्रुप भी SBI का है तो ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। कंपनी आप देख सकते हो कि जीरो प्रमोटर प्लेज के साथ है, तो शेयर्स उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आखिर प्रॉब्लम हुई कहाँ, आप देख सकते हो कि अभी जून अट्ठारह को जो न्यूज़ आई उसमें आप देख सकते हो जो शेयर ओवर्स की शेयर होल्डिंग थी जो कि आपके प्रमोटर होल्डिंग्स के अंडर आते हैं, उन्होंने अपना आप देख सकते हो कि उन्होंने अपनी शेयर होल्डिंग रिड्यूस की सिक्स पॉइंट फाइव वन परसेंट की, जो कि थी इलेवन पॉइंट सिक्स वन परसेंट की। उसकी वजह से स्टॉक में गिरावट आई। आपकी इलेवन पॉइंट सिक्स वन परसेंट की जो होल्डिंग थी वो रिड्यूस होकर सिक्स पॉइंट फाइव वन परसेंट की रह गई SBI CARD में। जैसा कि आप देख सकते हैं जो टॉप ओनर्स में आप देख सकते हो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का sixty nine point three nine percent की शेयर होल्डिंग है। शेयर ओवर्स होल्डिंग जो इलेवन पॉइंट सिक्स वन परसेंट की थी वही अभी आप न्यूज़ देख रहे थे जो रिड्यूस हुई है, उसकी वजह से शेयर्स में सेल ऑफ आया है। फॉरेन कंपनीज़ की भी इलेवन पॉइंट सिक्स वन परसेंट की है और पी एन पी पारिवास आर्बिट्रेज की वन परसेंट की। ये जो हमारे पास होल्डिंग डेटा है ये मार्च ट्वेंटी वन क्वार्टर का है। इसमें भी आप देख सकते हो जो प्रमोटर होल्डिंग है अभी हम देख रहे थे सिक्सटी नाइन पॉइंट फोर परसेंट की, म्यूचुअल फंड की होल्डिंग फोर पॉइंट सिक्स टू परसेंट की जो कि बड़ी है, इंश्योरेंस कंपनी की पॉइंट एट फोर परसेंट की जो कि दिसंबर क्वार्टर से बड़ी है, एफ आई की होल्डिंग एट पॉइंट सिक्स टू परसेंट की जो कि आपकी दिसंबर क्वार्टर से बढ़ी हुई है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू परसेंट की जो कि सेम है, इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स की थोड़ी सी कम हुई है जो आपकी फोर पॉइंट वन फाइव परसेंट से घट के थ्री पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट रह गई है। अदर्स की बात की जाए तो ट्वेल्व पॉइंट एट फाइव परसेंट की, बट ओवरऑल आप देखा जाए तो कोई ऐसा दिक्कत नहीं है।
तो आने वाले टाइम में जाहिर सी बात है जो स्टॉक है वो परफॉर्म करेगा ही, कोई ग्रुप में ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। और इस टाइप की जो गिरावट होती है वो अपॉर्चुनिटी होती है। आपको याद हो कुछ ऐसा भी पहले एग्जांपल रह चुके हैं, इन्फोसिस हो गया आपका, अभी रिसेंटली में एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक में भी गिरावट आई थी, कोई याद होगा स्टॉक वो नौ सौ रुपये के आसपास तक चला गया था, फिर उसके बाद वो एक हज़ार साठ के आसपास अभी भी ट्रेड कर रहा है, ऊपर नीचे होता रहता है। तो यही सब मौके होते हैं जहाँ पे आप पोजीशन बना सकते हैं और ऐसी मार्केट में लोग इस टाइप के अपॉर्चुनिटी को तलाश करते ही हैं। कि ट्रेड भी हमें उन सब स्टॉक्स में करनी चाहिए जो क्वालिटी स्टॉक्स होते हैं, ताकि अगर वो स्टॉक गिरते भी हैं तो उसमें every dip is an buying opportunity. इसमें आप अगर आप देखो SBI CARD की हम बात करते हैं, जो दो हज़ार बीस की सेल्स है वो आपकी ninety two thousand, ninety two hundred sorry crore के आसपास की है। आपकी टू थाउजेंड नाइनटीन में देखिए सेवन थाउजेंड करोड़ के आसपास की थी, टू थाउजेंड एटीन में फाइव थाउजेंड करोड़ के आसपास की, ये मैं अप्रॉक्सीमेटली फिगर बता रहा हूँ। टू थाउजेंड सेवनटीन में देखिए थ्री थाउजेंड, आपकी टू थाउजेंड सिक्सटीन में टू थाउजेंड, इस तरह से आप देख सकते हो रेगुलरली जो है ईयर ऑन ईयर सेल्स भी इंप्रूव होती है। और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं बट अभी हम उसमें बहुत ज़्यादा नहीं जाएंगे। सो हम ये देख रहे हैं बुक वैल्यू भी आप देख सकते हो नीचे इंप्रूव होती रही है ईयर ऑन ईयर, तो कंपनी में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये तो देखिए होगी फंडामेंटल्स की बात मोटी मोटी। अभी हम डिस्कस करते हैं कि स्टॉक में हमें करना क्या है। देखिए आज की जो क्लोजिंग आई है वो आपकी आई है nine thirty three point seven zero की, नौ सौ चौंतीस रुपये के आसपास की। और आप देखोगे रेगुलरली जो है स्टॉक आपका यहाँ देख सकते हैं नौ जून के बाद जो इसने ऑलमोस्ट आपका हाई बनाया था ग्यारह सौ चालीस का, वहाँ से लगातार ये गिरता हुआ आया और आज नौ सौ तीस रुपये के आसपास ये आके इसने क्लोजिंग दी है। तो एक तरीके से ओवरसोल्ड जोन में जा रहा है। प्लस इसमें देखिए एक अच्छी बात क्या है कि यहाँ पे एक गैप बना हुआ है, ये आप देख सकते हो, जब जहाँ पे वॉल्यूम के साथ सेलिंग आई थी तो यहाँ पे एक गैप बनाया हुआ है, ये आप देख सकते हैं, ये देखिए एक गैप बना हुआ है। सो स्टॉक में ऑलरेडी एक गैप बना हुआ है जो आने वाले टाइम में फुलफिल कर सकता है। प्लस अभी देखिए जो नौ सौ तीस रुपये का सपोर्ट है इसका, इसको अगर ये सस्टेन करता है तो यहाँ से ये एक पुल बैक भी दे सकता है। अगर ये टूटता है तो आप देख सकते हो नौ सौ रुपये के आसपास, और मेजर जो सपोर्ट आ रहा है वो आपका कि इस तरह से कुछ पैटर्न बन के आ रहा है जो ग्यारह सौ चालीस रुपये के आसपास का हाई बनाता है, वहाँ से ये आपका फिर वो नीचे तक जाता है, आपका लगभग नौ सौ रुपये के आसपास तक जाता है, फिर वहाँ से ये मूवमेंट लेता है। तो ये एक अच्छा लेवल है एंट्री बनाने का। और चूंकि अभी आप देख ही रहे हो मार्केट ओवर वैल्यूड है, अभी बीच बीच में जो भी कंसोलिडेशन या करेक्शन आते रहते हैं तो हमें ऐसे ही स्टॉक्स को एड ऑन करना चाहिए। प्लस कंपनी डिविडेंड पे ही भी है तो ऐसी कोई दिक्कत की बात है नहीं, और ग्रुप भी अच्छा है। तो आप इसमें आप पोजीशन बनाना चालू कर सकते हैं। अगर नौ सौ तीस का तोड़ता है तो वहाँ से थोड़ी और गिरावट देखने को मिल सकती है, वहाँ पे और एड ऑन करिए। और नौ सौ रुपये के आसपास आप थोड़ा सा ज़्यादा ऐड कर सकते हो। तो इसमें स्ट्रेटेजी ये अपना सकते हैं कि अगर नौ सौ तीस तोड़ता है तो जितने भी आपको लेने हैं उसके आप थर्टी परसेंट के आसपास ले सकते हैं। फिर वहाँ से हर थोड़ी गिरावट में दस दस परसेंट करके ऐड करिए और नौ सौ रुपये के पास में आप थोड़ा सा मैक्सिमम ऐड करने की कोशिश करिए। और अगर नौ सौ रुपये भी तोड़ता है तो आठ सौ अस्सी रुपये का सपोर्ट है, वहाँ पे भी थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। बट अगर वहाँ तक गया तो जाहिर सी बात है ये अच्छी खासी ओवरसोल्ड जोन में आ जाएगा। ऑलरेडी ओवरसोल्ड जोन में आना स्टार्ट हो गया तो वहाँ पे तो एक अच्छी खासी ओवरसोल्ड जोन में आ जाएगा, तो वहाँ से एक बढ़िया मौका है। तो इस मौके का पूरा तरह से फ़ायदा उठा सकते हैं। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा और अपने साथ के लोगों से शेयर जरूर करिएगा ताकि उनको भी आइडिया मिले। ओके।